Welcome to Radon Entertainment मैं हूँ आपकी दोस्त, आपकी होस्ट रोज़ी अली। कहते हैं कि इस दुनिया में कभी किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, किसी को ज़मीं तो किसी को आसमां नहीं मिलता। ये लाइन अक्सर उन लोगों के लिए कही जाती है जिनकी मोहब्बत अधूरी रह जाती है। कई सारे लोगों की मोहब्बत अधूरी रह गई है, फिर चाहे वो कोई आम हो या फिर कोई ख़ास हो। हर रोज़ किसी ना किसी के दिल किसी ना किसी वजह से टूटते हैं। कई बार पैसे की वजह से लोगों के दिल टूट जाते हैं तो कई बार जात धर्म की वजह से दिल टूट जाते हैं। लेकिन इन सबसे ऊपर सेलिब्रिटीज़ के दिल भी कुछ इन्हीं वजहों से टूटे हैं। जी हाँ, जिन Bollywood Stars की ज़िंदगी को हम देखकर उनके जैसी ज़िंदगी जीना चाहते हैं और सोचते हैं कि इन्हें किस चीज़ की कमी है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इनकी ज़िंदगी में भी कुछ पल, कुछ मोड़ ऐसे आए हैं जिसकी वजह से सब कुछ पाने के बाद भी इनकी ज़िंदगी अधूरी रह गई। जी हाँ, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Bollywood Stars की कुछ ऐसी अधूरी प्रेम कहानी जो सब कुछ होते हुए भी अधूरी रह गई, जिसके अजीब अजीब कारण हैं जिन्हें देखकर या सुनकर अब अफसोस होता है कि किन वजहों से इन लोगों के दिल टूटे। हालाँकि इनकी जोड़ी को चाहे रील हो या रियल, दोनों में ही पसंद किया जाता था, लेकिन कहते हैं ना, जोड़ी तो ऊपर से बनती है, जब ऊपर वाला ही ना चाहे तो फिर ज़मीन पर रहकर भी कोई क्या कर सकता है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बॉलीवुड के कुछ ऐसे कपल जिन्होंने बेइंतहा प्यार किया, टूटकर एक दूसरे के लिए जिए, लेकिन उसके बाद भी वो एक नहीं हो सके। वो आज भी अपनी मोहब्बत के लिए तरस रहे हैं। अक्सर उनके मुंह से कभी ना कभी उस अधूरी मोहब्बत का जिक्र सामने आ ही जाता है जिसके बारे में वो पल पल तड़पते रहते हैं। तो चलिए आपको बॉलीवुड सितारों की अधूरी सच्ची पाक मोहब्बत दिखाते भी हैं और बताते भी हैं। बॉलीवुड के शहंशाह अमिताभ बच्चन और रेखा की love story एवरग्रीन लव स्टोरी कही जाती है, क्योंकि जब भी अधूरी मोहब्बत का नाम आता है तो इन सितारों का नाम आपस में अपने आप ही जुड़ जाता है। सब कुछ होते हुए भी, तमाम सुपरहिट फिल्म देने के बाद भी ये जोड़ा एक साथ नहीं रह सका और आज भी अपनी सच्ची मोहब्बत को एक दूसरे के सामने ये बयां करते दिख जाते हैं। कहीं भी पब्लिक प्लेस पे ये दोनों सुपरस्टार्स जब एक दूसरे को देखते हैं तो देखते रह जाते हैं। तमाम कोशिशों के बाद भी ये जोड़ा एक नहीं हो सका। इसके साथ साथ बॉलीवुड में अमिताभ रेखा के अलावा भी कई सारे ऐसे सुपरस्टार्स हैं जिनके पास किसी चीज़ की कमी नहीं थी, लेकिन उसके बाद भी उनकी मोहब्बत रह गई अधूरी।
दिलीप कुमार मधुबाला, ट्रेजेडी किंग दिलीप कुमार और बॉलीवुड की सबसे हसीन अदाकारा मधुबाला की प्रेम कहानी का भी ट्रेजिक एंड हुआ है। उन्नीस सौ इक्यावन में आई फ़िल्म तराना की शूटिंग के दौरान ही दोनों सुपरस्टार्स एक दूसरे की तरफ़ बढ़े थे। कहा जाता है कि दोनों के बीच प्यार इतना गहरा था कि दोनों शादी के बंधन में बंधना चाहते थे, लेकिन मधुबाला के पिता नहीं चाहते थे कि उनकी बेटी की शादी दिलीप कुमार से हो। आखिरी बार दोनों की सुपरहिट फ़िल्म मुगले आज़म रही थी, लेकिन तब तक उनके प्यार की मिठास कम हो चुकी थी। सलीम और अनारकली की लव स्टोरी पर्दे पर तो हिट हो गई, लेकिन असल में ये लव स्टोरी फ्लॉप हो गई और दोनों एक दूसरे से जुदा हो गए। देवानंद सुरैया। सदाबहार अभिनेता देवानंद और सुरीली आवाज़ की मल्लिका सुरैया की जोड़ी ऑन स्क्रीन भले ही हिट ना हुई हो, लेकिन फिल्मी दोनों सितारों की शूटिंग के दौरान कट। लेकिन फ़िल्म दो सितारों की शूटिंग के दौरान देवानंद साहब सुरैया की खूबसूरती पर इस कदर फिदा हुए कि उन्हें दिल दे बैठे थे। दोनों कलाकारों को करीब से जानने वालों का कहना है कि देवानंद ने सुरैया के लिए सगाई की अंगूठी भी भेजाई थी, लेकिन सुरैया के घर वालों को ये रिश्ता कतई मंजूर नहीं था, जिसकी वजह से इनकी मोहब्बत भी रह गई अधूरी। गुरुदत्त वहीदा रहमान। उन्नीस सौ सत्तावन में आई फ़िल्म प्यासा से ही ऑन स्क्रीन कपल गुरुदत्त और वहीदा रहमान की ऑफ़ स्क्रीन लव स्टोरी भी शुरू हो गई थी, लेकिन फ़िल्म के क्लाइमेक्स की तरह भी इनकी लव स्टोरी का दुखद अंत हो गया। कई सारी सुपरहिट फ़िल्म देने के बाद ये जोड़ा अलग हो गया, लेकिन दोनों एक दूसरे को कभी नहीं भूल पाए। गुरुदत्त वहीदा रहमान से बेइंतहा मोहब्बत करते थे। कहा जाता है कि उन्होंने अपनी नाकाम मोहब्बत की वजह से ही आत्महत्या भी कर ली थी। राज कपूर नरगिस। फ़िल्म श्री 420 में राज कपूर और नरगिस पर फिल्माया गया गाना प्यार हुआ इकरार हुआ आज भी लोगों के जहन में घूमता रहता है। बरसात में छतरी के नीचे खड़े दोनों की ये रोमांटिक जोड़ी दर्शकों को इतनी पसंद आई थी कि इनके रियल लाइफ कपल बनने की दुआ करने लगे थे। लेकिन सिल्वर स्क्रीन पर शुरू हुई ये प्रेम कहानी असल ज़िंदगी में कभी पूरी नहीं हो पाई। आग, बरसात, आवारा अंदाज और जान पहचान जैसी हिट फ़िल्मों की इस जोड़ी के रोमांस की चर्चाएँ पूरी फ़िल्म इंडस्ट्री में थी, लेकिन ये कहानी अपने अंजाम तक नहीं पहुँच सकी, क्योंकि जब सुनील दत्त ने नरगिस को सेट पर लगी आग की लपटों से बचाया था तो उस दौरान नरगिस सुनील दत्त को दिल दे बैठी थी और आखिरकार उनकी लव स्टोरी का अंत हो गया। सनी देओल, डिम्पल कपाड़िया। सनी देओल और डिम्पल कपाड़िया के प्यार की चर्चाएँ भले ही कभी मीडिया में सुर्खियाँ ना रही हों और ना ही दोनों ने कभी खुलकर अपने प्यार का इजहार किया हो, बावजूद इसके फ़िल्म इंडस्ट्री के लोगों को उनके प्यार की भनक थी। कई सारे लोग बताते हैं कि राजेश खन्ना से अलग हो जाने के बाद डिम्पल सनी बेहद करीब आ गए थे। उस दौरान फ़िल्म अर्जुन की शूटिंग के दौरान इन दोनों कपल ने बहुत ही समय बिताया था। यही वजह है कि ये दोनों एक दूसरे के बेहद नज़दीक आ गए थे।
सलमान खान ऐश्वर्या राय की लव स्टोरी के बारे में तो सभी जानते हैं। ये लवस्टोरी बच्चे बच्चे की ज़ुबान पर है, क्योंकि सलमान खान ने जिस तरह से ऐश्वर्या से अलग हो जाने के बाद शादी नहीं की, उसको तो इनकी अधूरी मोहब्बत का ही कारण माना जाता है। अक्सर कई सारे लोग सलमान खान और ऐश्वर्या राय को लेकर बातें करते रहते हैं, वजह जो भी रही हो दोनों के अलग होने की, लेकिन दोनों की लव स्टोरी हमेशा एवरग्रीन रहती है और जब भी अधूरी मोहब्बत का जिक्र आता है तो इन दो सितारों का जिक्र भी ज़रूर आता है। तो देखा आपने किस तरह से इन सेलिब्रिटीज़ के पास सब कुछ होते हुए भी बहुत कुछ नहीं है। ये उस अधूरी मोहब्बत के लिए तड़प रहे हैं जो कि कभी पूरी नहीं हो सकी, जिसके साथ इन्होंने ज़िंदगी जीने के सपने देखे थे, बहुत सारी ख्वाहिशें की थी, लेकिन किसी वजह से ये सपने अधूरे रह गए और ये उस अधूरेपन में आज भी जी रहे हैं। अगर आपने हमारे चैनल Radon Entertainment को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ नीचे लगी हुई घंटी को दबाना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। इसके साथ साथ हमारी वीडियो को शेयर और लाइक करना ना भूलें।